अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to education globe. एक बार फिर आपके साथ हाजिर है Samiullah Ramzan एक नए के साथ। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ जो है PST और JEST के हवाले से दो इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करूंगा। एक अपडेट जो है वो PST और JEST के आर्डर्स कहा जा रहा है कि कल से दिए जाएंगे, लेकिन इस बात में कितनी सच्चाई है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा अपने तजुर्बे के हिसाब से। और दूसरी बात के जो कल मैंने एक वीडियो शेयर की थी जिसमें जो है वो लेटर एक आया हुआ था और काफ़ी सारे लोगों को वीडियो समझ में भी नहीं आई थी, वो लेटर उनको समझ में भी नहीं आया था, तो उस लेटर को मैं जो है वो क्लियरली आप लोगों को बताऊंगा असल में उस लेटर में क्या चीज़ थी। ये दो चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है वो लेटर जो कल आया हुआ था एक, वो जो है वो ग्रीवेंसेस पॉलिसी बनाई गई, यानी कि रिड्रेसल पॉलिसी, जिसमें आपको जिन जिन को शिकायत थी कि हमारी मार्क्स जो है वो कम हुई है या फिर हमारे पेपर में मिस्टेक्स थी, और जिन जिन लोगों ने एप्लीकेशन भेजी थी तो वो सारे, वो तमाम लोग और जिन्होंने एप्लीकेशन नहीं भी भेजी थी वो लोग भी जा सकते हैं कराची पे की तरफ, और वो एड्रेस दिया गया है वहाँ पे, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। अभी आपको लेटर भी नज़र आ रहा होगा साइड पे, तो वो आप लोग देख लें, ठीक है। तो वहाँ पे आप लोगों को खुद जो है फिज़िकली जाना है और वहाँ पे उनको सुनना है कि वो लोग जो है वो कमेटी बिठा के और कौन कौन से डिसीजन ले रहे हैं, क्या पता आप लोगों से सजेशन भी लें, और आप लोग लाजमी जाइएगा क्योंकि ऐसा ना हो कि अगर आप आप लोग वहाँ पे ना जाएं और फिर जो है वो आपको मार्क्स ना मिल पाएँ। क्या पता कि ये लोग ऐसा करें कि जो लोग वहाँ पे जाएंगे तो उनको ही मार्क्स देंगे ये लोग। तो जिन जिन ने जिन जिन लोगों ने एप्लीकेशन सबमिट की हैं वो लोग तो लाजमी जाएं, और जिन लोगों ने एप्लीकेशन सबमिट नहीं की तो मैं आप, आप लोगों को जो है ये गाइड करूंगा कि आप लोग भी वहां पे जाएं। अभी आते हैं सेकंड बात पे कि अभी एक न्यूज़ चल रही है KTN News पे, अभी आपको साइड में नज़र आ रही होगी, आप लोगों ने जो है न्यूज़ सुन भी ली होगी। ये न्यूज़ जो है वो सिंधी में चल रही है और इसमें कह रहे हैं कि भाई Education Minister जो है हमारे, उनका कहना है कि PST और JEST के Offer Orders जो हैं वो कल से स्टार्ट हो जाएंगे, कल यानी कि तेईस जो है वो फरवरी से स्टार्ट हो जाएंगे। अब इसमें आ, मेरा खुद का जो तजुर्बा है तो वो तो ये कहता है कि मुझे नहीं लगता कि कल से ये Offer Orders जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि उनकी बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे पहली वजह ये है कि अभी देखें JEST पे अभी स्टे आर्डर जो है वो बरकरार है, वो अभी हटा नहीं है। और सेकंड जो है वो अभी देखें काफ़ी सारे PST के जो फिज़िकल अपीयरेंस के लेटर्स हैं उनमें अभी तक जो है वो उनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस जो है वो हो रही है कैंडिडेट्स की, और काफ़ी सारे डिस्ट्रिक्ट के लेटर जो है वो रीशेड्यूल हुए हैं, यानी कि दोबारा उनको जो है वो रीशेड्यूल करके और दोबारा वो फिजिकल अपीयरेंस ले रहे हैं। तो ये सिलसिला जो है वो मार्च की एंड तक चलेगा, और अगर कोई फिजिकली पहले अपीयर नहीं होगा, अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी सबमिट नहीं करवाएगा, या फिर उसकी कोई जो है वो फिजिकली कोई जो है वो वेरिफिकेशन नहीं होगी, तो इससे पहले तो कोई Offer Orders मुझे नहीं लगता कि इससे जो है वो हो पाएंगे। क्योंकि देखें अगर Offer Orders होते तो उससे पहले आप लोगों के साथ एक शेड्यूल शेयर होता। Offer Orders अभी देखें आप लोगों ने DEO district education officer Sukkur का आप लोगों ने वॉइस सुना ही होगा, तो वो क्लियरली कह रहे हैं कि भाई इन चीज़ों में थोड़ा प्रोसेस लगता है, यानी कि आपके Offer Orders जो है वो डिज़ाइन होकर आएंगे और उसको हम फिल करेंगे कम्प्लीटली, आपका जो है नाम वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सारे Offer Orders जो है फिल होंगे, उसके बाद ही जो है वो आपको Offer Orders दिए जाएंगे, यानी कि इन पे जो है वो थोड़ा टाइम लगेगा। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैं अपने तजुर्बे के साथ ये आप लोगों के साथ शेयर करता चलूँ कि मुझे जो है वो इससे नहीं लग रहा कि भाई ये आप लोगों को जो Offer Orders जो है वो कल मिले। अगर मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसमें जो है वो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स में जो मायूसी छाई हुई है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जो हकीकत है वो तो आप लोग पहले से ही जानते हैं, क्योंकि Sardar Shah ने पहले देखें गर्ल्स के हवाले से भी कहा था कि हम लोग जो है वो गर्ल्स को चालीस पे पास करेंगे, लेकिन वो बात आप लोगों के सामने है कि वो बात सच हुई कि नहीं हुई। तो ऐसा देखें अभी न्यूज़ में जो है वो Sardar Shah खुद तो नहीं बोल रहे, न्यूज़ एंकर बोल रहे हैं, लेकिन वो ये कह के बोल रहे हैं कि भाई Sardar Shah जो है वो ये कह रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की एक वीडियो, उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो जो है वो अब क्लियर हो गई होगी कि इसकी हकीकत क्या है। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि आपके पास मज़ीद ऐसी वीडियोज़ की अपडेट्स जो है वो आती रहें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं अगली वीडियो में।